दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक और नया वीडियो में। सो फ्रेंड, इस वीडियो में आज हम जानेंगे अगर आपका realme smart tv है तो ऐसे realme smart tv में कैसे आप अपना टाटा प्ले का HD set top box को कनेक्ट करोगे, ये जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूले, क्योंकि मेरा इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो रियलमी का 32 इंच का स्मार्ट टीवी है और जिसमें मैंने कनेक्ट कर रखा है टाटा प्ले का HD set top box. तो चलिए इस कनेक्शन को आप कैसे करोगे ये जानते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक ध्यान से देखिएगा ताकि आप भी खुद कर पाओ ये कनेक्शन को। मैंने यहाँ पे लिया है 32 इंच का स्मार्ट एक रियलमी टीवी को और साथ में मैंने लिया एक एक्सटेंशन बोर्ड को ताकि अपना पावर सप्लाई देने में आसानी हो TV and set top box को। और यहाँ पे मैंने लिया है टाटा प्ले का HD set top box को। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अपना Tata play HD set top box को कनेक्ट करना पड़ेगा अपना टीवी के साथ, HDMI cable से या फिर थ्री आर सी लीड से। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने टाटा प्ले का एक HD set top box को लिया। सबसे पहले अपना पावर एडेप्टर को जोड़ के एक बार टेस्ट कर लेंगे बॉक्स सही है कि नहीं। तो चलो बॉक्स सही है, बिल्कुल लाइट जल रहा है, तीनों लाइट जल के फिर सिंगल लाइट हो रहा है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, एक एक करके तीनों लीड कलर वाइज कनेक्ट कर लेना है, ठीक है, येलो रेड एंड व्हाइट को, ठीक है, कलर वाइज कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पर कलर वाइज ऑप्शन है और HDMI cable को भी हम कनेक्ट कर लेंगे। और यहाँ से क्या करना है, अपना जो डिश एंटेना से बड़ा केबल आया हुआ है, जो डिश एंटेना से जो केबल आया है इसे यहाँ पर कनेक्ट करना है, ठीक है। कुछ इस तरह से थ्रेड रहता है, इसे घुमाते घुमाते हुए कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। अपना सेट टॉप बॉक्स यहाँ से कनेक्ट हो चुका है। अब हमें टीवी का बैक साइड में कनेक्ट करना है जो भी मेरा बचा हुआ कनेक्शन था। तो अपना HDMI cable का ठीक अपोजिट साइड को, एक एंड को हमने टीवी का बैक साइड में कनेक्ट करना है और अगला साइड को सेट टॉप बॉक्स का बैक साइड में कनेक्ट करना है, जो कि मैंने HDMI cable को कनेक्ट कर लिया। और यहाँ से थ्री आर सी लीड को कनेक्ट करना है, येलो रेड एंड व्हाइट, जिस तरह से वहाँ पर कनेक्ट किया ठीक उस तरह से यहाँ पर कलर वाइज कनेक्ट करना है। एक अच्छा क्वालिटी पिक्चर्स और साउंड चाहिए देन दोस्तों अच्छा quality HDMI cable and three R C lead आपको लेना पड़ेगा। तो आप जैसे भी कनेक्ट करते हो, थ्री आर सी लीड से कनेक्ट करो चाहे आपको HDMI cable से कनेक्ट करो, दोनों ही का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप अभी से परचेस कर सकते हो। ओरिजिनल क्वालिटी का एक HDMI cable चाहिए देन दोस्तों 550 का आसपास पड़ेगा, और अगर थ्री आर सी लीड एक ओरिजिनल क्वालिटी का चाहिए देन आपको 299 का पड़ेगा। तो दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप परचेस कर सकते हो। सो दोस्तों यहाँ से मैंने कनेक्शन कंप्लीट कर चुका हूँ। अब मुझे क्या करना है, अपना TV and set top box को पावर सप्लाई देना है। इसके लिए लिया मैंने ये एक्सटेंशन बोर्ड को और इसी से मैंने दोनों को कनेक्ट करूँगा। अभी सेट टॉप बॉक्स का पावर एडेप्टर को कनेक्ट करना है और टीवी को कनेक्ट करना है। यहाँ पर मेरा सेट एक्सटेंशन बोर्ड पे लाइन आ चुका है, तो चलिए हम यहाँ पर कनेक्ट करते हैं अपना टीवी का पावर प्लग को एंड यहाँ पे जो पावर एडेप्टर है सेट टॉप बॉक्स को पावर सप्लाई देने वाला पावर एडेप्टर को, तो दोनों को हम यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे।
कनेक्ट करने के बाद यहाँ से देखें, मेरा दोनों कनेक्शन देने के बाद TV and set top box दोनों चालू हो चुका है मेरा। और अब मुझे यहाँ से अपना सोर्स का सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए मेरा सेट टॉप बॉक्स भी चल पड़ा है और पावर सप्लाई मिल चुका है यहाँ पर। अब टीवी को ऑन होने में कुछ सेकंड का टाइम लग रहा है, हालांकि एंड्रॉयड टीवी है। और इसी बीच दोस्तों अगर आपको एक नया टाटा प्ले का कनेक्शन चाहिए देन दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाके परचेस कर सकते हो। वन मंथ का सब्सक्रिप्शन का साथ रहे, कंप्लीट इंस्टॉलेशन बिल्कुल फ्री है। आपने केवल ट्वेल्व फिफ्टी पे करना है और कोई चार्जेस पे नहीं करना है। आपको एक मंथ का सब्सक्रिप्शन के साथ कंप्लीट नया कनेक्शन इंस्टॉलेशन हो जाएगा आपका घर पे। ठीक उसी टाइप से एयरटेल डिजिटल टीवी का कनेक्शन चाहिए दोस्तों, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा जो ट्वेल्व सिक्सटी का आ रहा है। तो अभी हमने क्या करना है, सोर्स बटन को प्रेस करना है। कुछ टीवी में रिज्यूम सिस्टम रहता, अपने आप ही रोड ले रहता। तो यहाँ पर देखिए सोर्स को सिलेक्ट करने के बाद एच डी एम आई सिलेक्ट किया तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा ये ऑप्शन। ये क्यों आएगा, क्योंकि मैंने डिश एंटेना को सिग्नल ट्रैक नहीं किया। तो डिश एंटेना में जाके थोड़ा बहुत सिग्नल को सेट करना पड़ेगा। यहाँ पे सेट टॉप बॉक्स कनेक्ट हुआ है मेरा, यहाँ से दिखा रहा है क्लाउडी वेदर, यानी कि सेट टॉप बॉक्स से कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब मुझे डिश एंटेना को सही करना है। तो यहाँ से चलिए डिश एंटेना पे मैं अपना मीटर को कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट करके यहाँ पे सिग्नल सेट करने की कोशिश करता हूँ। सिग्नल इसी टाइप के मीटर से आपको सिग्नल सेट करने में काफ़ी आसानी होता है। बड़ी आसानी से आप सिग्नल्स मतलब किस दिशा में है ये जानने के लिए आप compass को यूज़ करें। compass चाहिए देन दोस्तों इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिससे आपको साउथ डायरेक्शन में 204 डिग्री पे टाटा प्ले का सिग्नल्स मिलेगा। और एजीमुथ जो होगा 204 डिग्री साउथ डायरेक्शन में, compass को पकड़े आप 204 डिग्री साउथ डायरेक्शन में जिस साइड पे होगा उसी साइड पे आपको डिश का मुंह होना चाहिए। और दोस्तों अप एंड डाउन जो एलिवेशन है 58 डिग्री पे होगा। तो यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया सब कुछ। एल एन बी को दिशा थोड़ा आपको सही रखना है, स्क्यू करना है, क्योंकि टाटा प्ले जब भी होगा डिश का पीछे खड़ा रहे आप, डिश का पीछे खड़ा रह के लेफ्ट साइड में थोड़ा बहुत एल एन बी को घुमा के रखें, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपका कनेक्शन बिल्कुल सही हो चुका है। अब मुझे सिग्नल ट्रैक करना है, ठीक है। एक बार सिग्नल सही ढंग से सेट कर लेता हूँ। सिग्नल सेट करने के बाद मैं अगला जो स्टेप है अपना टीवी स्क्रीन पे जाके चेक करूँगा पिक्चर्स बिल्कुल सही चल रहा है यानी सिग्नल कितना मिला कितना नहीं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ केबल ज़्यादा यूज़ किया। केबल वैसे पार्ट सेट के साथ टेन मीटर का आता है, बट मैंने यहाँ पर करीब थर्टी मीटर को केबल यूज़ किया। यहाँ पे देखिए मेरा सिग्नल मिल चुका है। तो मैं यहाँ से डिश एंटेना को पूरा फाइनली टाइट कर दूँगा। तो मेरा केबल ज़्यादा यूज़ करने का रीज़न है कि मैं एकदम टॉप फ्लोर पे मैंने ये डिश एंटेना को इंस्टॉल किया और ग्राउंड ग्राउंड फ्लोर पे टीवी लगा हुआ है, तो ऐसे में मुझे तीस से पैंतीस मीटर केबल कम, कम से कम लग गया यहाँ पर। तो, तो यहाँ से चलिए सिग्नल्स तो मेरा मिल चुका है। अब इसे एक बार फाइनली अच्छी से कस दूंगा, टाइट कर दूंगा। तो इसका बाद जाके अपना सिग्नल्स क्वालिटी एंड स्ट्रेंथ को एक बार चेक करूँगा। यहाँ से मेरा डिश एंटेना इंस्टॉल हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, टीवी को भी मैंने सही सेट कर लिया था। अब मुझे खाली फाइनली एक स्टेप चेक करना है।
मैंने जो ये इंस्टॉलेशन किया है इस पर सिग्नल क्वालिटी मुझे कितना मिला और स्ट्रेंथ कितना है, तो ये दोनों एक बार चेक करना है। चलिए यहाँ से मैं सबसे पहले इसके लिए सेटिंग या फिर ऑर्गेनाइजर बटन रहेगा आपका रिमोट पे टाटा प्ले का, इसे एक बार आपने यहाँ से प्रेस करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ सेटिंग या ऑर्गेनाइजर जो भी हो प्रेस कर दिया। अब यहाँ से आपको सिस्टम सेटिंग पे जाना है, ठीक है। सिस्टम सेटिंग को सिलेक्ट करने के बाद आपको सिग्नल टेस्ट एक ऑप्शन मिलेगा, सिग्नल टेस्ट में आपने जाना है और सिग्नल टेस्ट पे जाके एक बार ओके कर देना है आपने, ओके यानी कि सिलेक्ट करना है। फिर आपका सिग्नल देखिए यहाँ से क्वालिटी मुझे हालांकि हंड्रेड तक मिल चुका है, बट स्ट्रेंथ थोड़ा कम है। इसका रीज़न है मैंने काफ़ी लेंथफुल केबल को यूज़ किया, जो कि टेन मीटर होना चाहिए, थर्टी मीटर का एबव मैंने यूज़ किया, जिसका चलते स्ट्रेंथ कम दिखा। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो का एक लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर से एक और नया वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।